नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल देफेक्ट आई में एक बार फिर से सारी कहानियों की सच्चाई जानने हम पहुचे हैं डेरा सच्चा सोदा बात करते हैं उन लोगों से जो आज भी लगाता डेरा सच्चा सोदा से जुड़े हुए हैं आपका मंदी पिंसा क्या क्वालिफिकेशन हैं मास्टर्ज इंग्लिश एंड वियर्ट आप कितने ताइम से डेरा सच्चा सोदा में जुड़े हुए हैं तकरीबन 20 साल से तो आप 20 साल से लगातार यहां आ रहे हैं लेकिन पिछले कुछ काई में जित्ना कुछ भी हुआ अगर तो जानते हैं कि ज सच है वो क्या है इसलिए मैं की बात कहना चाहते हूं कि अगर अलesi कशन सकें तो यहां पार चरांने बार siya आख लेनो मैं студ के आपके बारे में spend तो मैं लॉजिकली विश्वास करूँगी कि मैं जगह से 20 साल से जुड़ी हूई हूँ, जब मैंने कुछ नहीं देखा, तो हांके नहीं बलीव अल दीज काइंड आफ रूमर्स। चलाए जाते हैं। वहां पर जाके देख सकते हो कि वेल एजुकेटर इंजिनियर्स, डॉक्टर्स, देख सकते हो कि बड़े नालों में वो लोग भुसे होते हैं सेवागर्मे के लिए। वहें नहीं किया जाता। उन्हें लॉजिक समझाया जाता है कि जो इंडिया के लिए एक स्लोगन यूज किया जाता है डिर्टी इंडिया। उसे रिमूव करने के लिए उमारे जो चत्यगुन है, हमारे पिता यह वो इंस्पायर करते हैं लोगों को अगर आप आके इसमें इनिशेट करोगे तो और लोग आपको देखके वो भी इनिशेट करेंगे। तो इस इस जस्ट दवेग देर इस नोट एनी काइड़ पेमेंट पूर। आप यह बता हो कि आप लोगों को टाइटल दिया गया कि आप अंधभगत हो। अंधभगत नाम देना बहुत गलत बात है। कि मैं पहले ही बोल चुकी हूँ कि अगर विश्वास का दूसरा नाम पूछा जाए तो वो टेरा सचसोदा है हमारे लिए। कि आज तक हम में कोई भी गलत बात नहीं सिखाई गई। इसे पिते ही ने कोई ऐसा बच्छा नहीं किया। अपनी परस्रेल लाइफ में पिते ही ने कुछ ऐसा नहीं किया कि जिसमें हमें कुछ गलत है। और हम अंध बगत नहीं हैं हमारा जो फेथ है विल्कुल ट्रू है। तो किस तरीके की कार रहे हैं देरा सच्चा सोदो द्वारा लगातार चलाए जा रहे हैं। देरा सच्चा सोदो द्वारा लगातार चलाए जा रहे हैं। जिसमें के गरीब को जो गरीब है मिल्कुल आचार है घर बना के देना। ठीक है। उनके लिए फूड बैंक्स ओपन किये गए हैं। क्लोथ बैंक्स हैं। टॉइ बैंक्स हैं। फिर उसके बाद आफ्टर डीमाइज पीपल अपनी बॉड़ी डुनेट करते हैं। और गन डुनेट किये जाते हैं। लीगली उनके विलिंगली वो डुनेट करते हैं। समाज में हमें कोई चेंज लेके आना है। तो हमें ऐसे ही जो प्रमोटर्स हैं। अगर उनके एक इशारे पे इतने लोग इंस्पायर होके नशा चोड़ सकते हैं। तो क्यों ना उन्हें ये टास्क करने दिया जाए। तो इसके लिए हमारी सकार से भी अपील है कि वो जो भी चीजे हो रही हैं। पर दोबारा एक बार उसकी लीगली जो इंस्पैक्शन हो दोबारा जांच हो तांके सचाही सामने आ सका।